वृक्षारोपण का जो टारगेट है सभी विभागों को दिया गया है। किसी विभाग को पाँच हज़ार पौधे लगाना है, किसी विभाग को दस हज़ार, तो इस प्रकार से जो टारगेट है सभी विभागों को मिला हुआ है। अब जब हम पौधारोपण कर देंगे, इसके पश्चात जो पौधा है इसकी फ़ोटो हमें वायुदूत ऐप में अपलोड भी करना है। आज हम देखेंगे कि वायुदूत ऐप में हमारे द्वारा जो पौधा लगाया गया है इसकी फ़ोटो कैसे अपलोड करें। इसके अतिरिक्त चैनल के माध्यम से अपील करना चाहेंगे कि सभी नागरिक कम से कम अपने जीवन में एक पौधा ज़रूर लगाएँ, क्योंकि पौधा है तो सृष्टि है और सृष्टि है तो हम हैं। तो आइए देखते हैं कि वायुदूत ऐप में जो अंकुर वायुदूत ऐप है इसमें हमारे द्वारा लगाए गए फ़ोटो को हम कैसे अपलोड कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर अपने मोबाइल में ओपन करना है। आइए स्क्रीन में देखते हैं कि कैसे इसे हम इंस्टॉल कर पाएंगे, साथ ही जो फोटोग्राफ्स है पौधे का इसे हम कैसे अपलोड करेंगे। vayudoot ankur app अपने मोबाइल में इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले प्ले स्टोर ओपन करें और प्ले स्टोर में हमें सर्च करना है वायुदूत ऐप। जैसे हम सर्च करेंगे तो vayudoot ankur app जो है हमारे मोबाइल में सर्च होकर आ जाएगा, जिसे हमें इंस्टॉल कर लेना है। जैसे हम इंस्टॉल पर क्लिक करेंगे तो थोड़ी ही देर में जो vayudoot ankur app है वो मोबाइल में इंस्टॉल हो जाएगा, जिसका आइकॉन आपके मोबाइल में दिखाई देगा। जैसे हम देखते हैं इसका जो आइकॉन है कुछ इस प्रकार से हमारे मोबाइल में बनके आ जाएगा। अब फ़ोटो अपलोड करने के लिए सबसे पहले तो आपको जो ऐप है इसे ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो यहाँ से आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना होगा, तो लैंग्वेज सेलेक्ट कर लें। इसके उपरांत आपको इसमें सिटीजन लॉगिन और वेरीफायर लॉगिन दो ऑप्शन दिखाई देंगे। तो इसमें जो पहला ऑप्शन आया है सिटीजन लॉगिन का, सिंपली इस पर क्लिक करें और यहाँ पर जो परमिशन मांगी जा रही हैं इन्हें अलाउ कर दें। जैसे आप जो फर्स्ट ऑप्शन है व्हील यूजिंग the app, इस ऑप्शन पर क्लिक करके सभी परमिशन को अलाउ कर दें। इसके उपरांत आपको अपना मोबाइल नंबर इसमें फिल करना है जिसमें ओटीपी आएगा, तो हम अपना मोबाइल नंबर इसमें फिल कर देते हैं और गेट ओटीपी इस ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो जो नंबर हमने इसमें फिल किया है इस नंबर पर एक ओटीपी आएगा, जिसमें हमें जो बॉक्स दिए हैं इनमें फिल करना होगा। जैसे ओटीपी आ चुका है इसे हम फिल कर देते हैं और ओटीपी फिल कर देने के उपरांत वेरीफाई इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे ही हम वेरीफाई पर क्लिक करेंगे एक नया इंटरफेस हमारे सामने आ जाएगा, जहां आप देख सकते हैं चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है न्यू प्लांटेशन, अर्थात जब आप पौधा लगा रहे हैं उस समय आपको फ़ोटोग्राफ्स इसमें अपलोड करना है। इसके उपरांत जो सेकंड इसमें ऑप्शन दिया है सेकंड फ़ोटो कैप्चर, अर्थात जो फ़ोटो आपने पहली बार लगाया है इस पौधे को आपको 30 दिन के पश्चात इसका फ़ोटो फिर से कैप्चर करना होगा सेकंड ऑप्शन से। तो हम जो पहला ऑप्शन है न्यू प्लांटेशन, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो लोकेशन है जीपीएस सर्विस, इसे आपको ऑन करना होगा। जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर प्लांट टाइप आएगा, तो यहाँ पर क्लिक करके आप सेलेक्ट कर लें कि आपने कौन सा पौधा लगाया है, आम का लगाया है, इमली का लगाया है, कचनार, जो भी आपने पौधा लगाया है वो पौधा आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है। जैसे हमने आम का पौधा लगाया है तो हम आम सेलेक्ट करते हैं। इसके पश्चात नंबर ऑफ़ प्लांट्स, कितने प्लांट्स, कितने पौधे आपने लगाए हैं वो संख्या आपको यहाँ पर क्लिक करके फिल करना है। और संख्या फिल कर देने के उपरांत अब जो पौधा आपने लगाया है उसकी फ़ोटो कैप्चर करना है आपको। यहाँ पर आप देख लें कि लोकेशन पहले से आ जाना चाहिए। यदि लोकेशन नहीं आ रही है तब ऊपर आप देख सकते हैं न्यू प्लांटेशन के साइड में जो तीर का निशान है इस पर क्लिक करके फिर से आपको न्यू प्लांटेशन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर लोकेशन आ जाएगी। यहाँ पर फ़ोटो आप तब तक कैप्चर ना करें जब तक कि लोकेशन ना आए। अब चूँकि लोकेशन यहाँ पर आ चुकी है तो हम click here to capture photo इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और जो पौधा हमने लगाया है इस पौधे की जो फ़ोटो है अपने साथ में इसे कैप्चर करेंगे। जैसे हम क्लिक करते हैं, जैसे आप देख सकते हैं, जैसे ही हमने क्लिक किया तो हमारा जो फ़ोटोग्राफ्स है वो इसमें डिस्प्ले होने लगा है और जो पौधा हमने लगाया है इस पौधे के साथ में हमें अपना फ़ोटोग्राफ्स इसमें अपलोड करना है। यहाँ पर ध्यान रखें कि आ, आपने जो फ़ोटो इसमें अपलोड कर रहे हैं इसी पौधे के साथ में आपको 30 दिन के बाद में फ़ोटो अपलोड करना होगा सेकंड ऑप्शन से। तो हमने क्लिक किया, अपनी फ़ोटो जो है इसे कैप्चर किया और कैप्चर करने के पश्चात जो राइट का निशान है इस पर क्लिक कर दें। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका फ़ोटोग्राफ्स आ जाएगा, लोकेशन आ जाएगी और नीचे एक बॉक्स दिया है जिसमें लिखा है प्लांटेशन साइट इन्फॉर्मेशन। तो आपने जहाँ पर पौधा लगाया है या फिर जो पौधा है इस विषय में आप अपनी इन्फॉर्मेशन या कोई भी जो जानकारी है इसे इसमें टाइप कर सकते हैं। जैसे हम इसमें टाइप कर देते हैं और इन्फॉर्मेशन लिख देने के पश्चात सबमिट जो ऑप्शन दिया है सिंपली इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे ही हम सबमिट पर क्लिक करेंगे तो एक पॉपअप मैसेज आएगा R U P M A Y beneficiary. तो इसमें जो भी सूटेबल ऑप्शन आपके लिए हो वो सिलेक्ट करें और इसके उपरांत सबमिट कर दें। जैसे नो करेंगे तो आपका सेव्ड सक्सेसफुली का मैसेज आ जाएगा और यदि येस करेंगे तो इसके आगे की जो डिटेल है वो आपको फिल करना होगा। तो इस प्रकार से जो ankur app है इसमें आप अपनी जो फ़ोटोग्राफ्स, जो पौधा आपने लगाया है इसका फ़ोटोग्राफ्स अपने साथ में अंकुर वायुदूत ऐप में अपलोड कर सकते हैं। अब आपकी जो जानकारी है वो सेव हुई है या नहीं, इसे चेक करने के लिए जो सेकंड ऑप्शन है सेकंड फ़ोटो कैप्चर, इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं। जैसे आप देखें तो आपने जो फ़ोटोग्राफ्स अपलोड किया है इसमें डेट लिखी हुई है, कौन सा पौधा आपने इसमें प्लांटेशन किया है वो पौधे का नाम लिखा हुआ है और कहाँ पर आपने अपलोड किया है वो लोकेशन इसमें दी गई है। अब सेकंड फ़ोटो आपको इसमें अपलोड करना होगा। आप देख सकते हैं you can upload second photo of plants after thirty days, अर्थात 30 दिन के बाद में आप इसी पौधे के साथ में अपना फ़ोटोग्राफ्स इसमें अपलोड करेंगे। तो इस प्रकार से जो वायुदूत अंकुर एप्प है इसमें आप प्लांटेशन का जो फ़ोटो है इसे अपलोड कर पाएंगे। ये थी vayudoot ankur app में पौधे का फ़ोटो अपलोड करने संबंधी एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारी के साथ में अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।